अस्ते विद्ध्यार्तियों, आज हम कक्षा आठ का आठवा पाठ यह सबसे कठिल समय नहीं इस रजना के अंदर कवित्री जया जादवानी ने ये बताया कि आगे बढ़ने से पहले ये जीवन पत में आगे चलने से पहले मनुश्य को निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि हम कोशिश करके अपने लक्षे को प्राप्त कर सकते हैं नहीं ये सबसे कठिन समय नहीं अभी भी दवा है चिडिया की चोंच में दिन का और वह उड़ने की तयारी में है अभी भी जरती हुई पत्ती थामने को बैठा है हाथ एक अभी भी भीड है इस्टेशन पर अ कहां कोई कर रहा होगा प्रतीक्षा अभी भी कहता है कोई किसी से किसी को जल्दी आ जाओ कि अब सूरज दूबने का वक्त हो गया अभी कहा जाता है उस कठा का आखरी हिस्सा जो बूढी नानी सुना रही सदियों से दुनिया के तमाम बच्चों को अभी आती है एक बस अ आएगी बचे हुए लोगों की खबर नहीं यह सबसे कठिन समय नहीं कवित्री कहना चाहती है कि हे मनुष्य अभी तुम्हारे सामने कठिन समय नहीं है तुम्हें अपने लक्षे के और आगे बढ़ने के लिए मन में संकोच नहीं करना चाहिए चडिया का उधान देते हुए कवित्री कहती है कि अभी एक चडिया अपना गोंसला बनाने के लिए तिनके एकत्र कर उड़ने के लिए तैयार है इसी प्रकार से व्रक्षिक से अंतिम पत्ती गिरते ही कोई हाथ उसे थामने के लिए पकड़ने के लिए तैयार है अर्थार्थ अभी इतना मुश्किल समय नहीं है तुम अपने लक्ष की ओर बढ़ो यदि तुम लक्ष से भटक भी जाओगे तो गिरती पत्ती को सहारा देने के लिए अनुभवी लोगों के हाथ तैयार है जो तुम्हें सद मार्ग पर लाने का प्रियास करेंगे कवित्री कहती है कि रेलगाडी नरंतर अपने मार्ग पर चलकर यात्रियों को उनकी मंजिल तक पहुंचाती है इसी कारण अभी भी स्टेशन पर भीड है और एक रेलगाडी यात्रियों को उनके गंतव्य तक पहुंचाने को तैयार खड़ी है इस रेल गाड़ी से जाने वालों का वहां कोई इंतजार कर रहा है अर्थार्थ प्रियजन की प्रतीक्षा में कोई बेचेन है वो कह रहा है कि सूरे डूबने वाला है इसलिए जल्दी से आ जाओ अर्थार्थ व्यक्ति के सुख और दुख का ध्यान रखने वाले लोग अभी भी हैं इसलिए इस वातावरण में निराश होने की अवशक्ता नहीं है कवित्री संदेश के रूप में कहना चाहती है कि मनुष्य को अपने लक्ष की और बढ़ने से पूर्व घबराना या विचार नहीं करना चाहिए बलकि उसकी और आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए इसके लिए कवित्री ने नानी की कहानी और अंतरिक्ष के पार्स की बसके उधारन दे कर ये कहना चाहा है कि नानी अपनी परंपरा को निभाती हुई सारी दुनिया के बच्चों को युगों से अपनी कहानी सुनाती आती रही है उसकी कहानी का महत्पून हिस्सा अर्थार्थ आकरी हिस्सा अभी रहा है अर्थार्थ अभी भी तुम कहानी सुन सकते हो यानि अपने लक्षे की ओर बढ़ सकते हो कवित्री कहती है कि अंतरिक्ष की जानकारी प्राप्त करके अंत्रिक्ष के पार से एक बस यान उन बचे हुए यात्रियों का समाचार ला रही है जो मुश्किलों से जूजते हुए सफलता प्राप्त करके आ रहे हैं अर्थार्थ आशावान बनकर मनुष्य को अपने लक्ष की ओर बढ़ते रहना चाहिए इसलिए मनुष्य को निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी सबसे कठिन समय नहीं है कवित्री ने यह कहा कि यह कठिन समय नहीं यह बताने के लिए इस कविता में कौन-कौन से तर्क प्रस्तुत किये गए यह कठिन समय नहीं है यह बताने के लिए कविता में अनेक तर्क प्रस्तुत किये गए हैं जैसे चिडिया अपनी चौच में तिनका दबाय उड़ने को तयार है क्योंकि वो अपने गोंसले का निर्मान करना चाहती है जैसे डाली से गिर्ती पत्ती को थामने के लिए उसे पकड़ने के लिए रोकने के लिए एक हास तयार है जो उसे सहारा दे रहा है जैसे एक रेल गाड़ी अभी भी अपने गंतव्य इस्थान को जाती है अभी भी घर में कोई किसी की प्रतीक्षा कर रहा है नानी की कहानी का अंतिम महत्पूर्ण हिस्सा अभी भी वाकी है अभी एक बस अंतिरक्ष के पार की दुनिया में जाने वाले लोगों में से बचे हुए लोगों की खबर लेकर आएगी इन सब तरकों के माद्यम से कवित्री ये कहना चाहती है कि अभी कठिन समय नहीं है सभी कारे निरंतर हो रहे हैं इसलिए अपने अभीष्ट मार्ग पर बढ़ने है तू समय का विचार मत करो आगे बढ़ो और सफलता प्राप्त करो चिडिया चौँच में तिनका दबाकर उड़ने के तैयारी में क्यों है वह तिनकों का क्या करती होगी तो चिडिया चौँच में तिनका दबाकर उड़ने के तैयारी में इसलिए है क्योंकि वह उस तिनके को यथा इस्थान पर रख करके और तिनके इकटा करके उन्हें अपने इस्थान पर रखना चाहती है वह इन तिनकों को इखटा करके उसे अपने और अपने बच्चों और अपने अंडों के लिए घौंसला बनाना है इस कवीता में और जो महकोन प्रश्ण है उनकी तरफ यदि हम जाएं तो जैसे एक प्रश्ण है कि जरती हुई पत्ती थामने को बैठा है हाथ एक इस पंक्ती से क्या आश्य है जरती हुई पत्ती थामने को बैठा है हाथ एक इस पंक्ती से आश्य है कि पेड से तूट कर गिरती हुई पत्ती को गिरने से पहले कोई सहरा देता है ठीक वैसे ही यदि हम अपने लक्ष तक पहुँचने में असफल हो रहे हैं तो कोई ना कोई अनुभवी व्यक्ति हमारा होंसला अवश्य बढ़ाएगा इसमें एक और अच्छा प्रश्ण है कि अंतरिक्ष के पार से आने वाली बस के बारे में कवित्री क्या कहना चाहती है अंतरिक्ष के पार से आती बस के बारे में कवित्री ये कहना चाहती है लाएगी जिन्होंने हिम्मत ना हार कर म्रत्यू से लड़ते हुए अपने लक्षे में सफलता हासिल की है